अगर आपका guru dusre ghar me है तो आप मीठा बोलने वाला हो बनेंगे, क्योंकि दूसरा घर जो है वो मुख का कारक होता है। उसके बाद आपको उच्च शिक्षा प्राप्त हो सकता है, आप कानून के क्षेत्र में अच्छा कर सकते हैं, धर्म के क्षेत्र में आप अच्छा कर सकते हैं। लेकिन यहीं पे नीच, अब उच्च और नीच की भी जानकारी आप ले लीजिए कि गुरु जो है वो कर्क में उच्च का होता है और मकर में, मकर राशि में वो नीच का होता है। तो आप उस वक्त ये भी देख लीजिए कि इसमें कौन सा नंबर लिखा हुआ है। जैसे कि कर्क है यानी कि चार नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है और गुरु है तो वो उच्च का होगा। और अगर मकर, यहाँ पे मकर देखिए तो यहाँ पे बारह ग्यारह दस यानी कि दस में ये अगर गुरु है तो वो नीच का माना जाएगा। अब नीच का ही गुरु होगा तो आपके परिवार में कलह होगा, पैसा तो लेकर देगा, दूसरे घर में है तो धन संपत्ति के लिए वो अच्छा होता है, लेकिन धन संपत्ति आने के बाद भी परिवार में कलह होगा, धन संपत्ति आपका टिकेगा नहीं अगर नीच का हो गया। गुरु की डिग्री भी आप देख लीजिए कि कितने डिग्री का है। इस स्थिति में कभी-कभी ये भी करता है कि अचानक ऐसे रोग भी दे देता है गुरु अगर नीच का हो तो। देखिए नीच में होने के, देखिए इसमें हम आपको लास्ट में उपाय भी, हर वीडियो के लास्ट में हम आपको उपाय भी बताते जा रहे हैं। इस स्थिति में आप देखें, क्योंकि इसमें जो है मूल त्रिकोण जो होता है, मूल त्रिकोण में जो होता है ये धनु और मीन में ये अच्छा होता है। दिग्बली जो होता है गुरु, ये लग्न में ही गुरु दिग्बली होता है। अब यहाँ पे गुरु बैठा हुआ है तो धन संपत्ति सबको लेकर दिया, उच्च अधिकारी बनाया आपको, सेना के क्षेत्र में आपको आगे लेकर गया। इसी के अलावा इसकी दृष्टि जो होती है वो तीन दृष्टि होती है। पंचम, हम यहाँ पे लिख देते हैं पंचम, सप्तम और नाइन्थ, ये तीन दृष्टि इनकी होती है। अगर यहां से अगर एक दो तीन चार पांच इस घर को देखा, यानी कि गुरु इस घर को देखेगा, तो यहाँ पे ये भी देखना पड़ेगा कि उसकी डिग्री कितना है। ऐसे ओवरऑल ये आपका शत्रु बढ़ा देगा। अब यहाँ पे राहु नहीं बैठा हुआ है, सूर्य नहीं बैठा हुआ है छठे नंबर में, तो आप शत्रु से हर वक्त आप हार जाएंगे। उस स्थिति में आपको शुक्र, सूर्य की स्थिति देखना पड़ेगा कि सूर्य कहाँ बैठा हुआ है, किस स्थिति में है, उसको मजबूत करने के लिए। अब यहाँ पे एक चीज ये भी देखना पड़ेगा, आपकी कुंडली की हम बात नहीं कर रहे, यहाँ पे देख रहे हैं कि गुरु के घर में दो नंबर के यानी कि शुक्र के घर में गुरु बैठा हुआ है, तो यहाँ भी थोड़ा सा फल जो है इस कुंडली के हिसाब से थोड़ा कम देगा। अब यहाँ की पंचम दृष्टि बात कर लिए, अब बात करते हैं सप्तम दृष्टि। एक दो तीन चार पांच छह सात, ये जो है अगर अच्छी स्थिति में होगा तो जल्दी आपको दुर्घटना नहीं होने देगा, आपके साथ में रोग, एक्सीडेंट ये सब नहीं होने देगा। ससुराल से अच्छा धन संपत्ति आपको अर्जित करवाकर लेकर दे सकता है यहाँ का, क्योंकि ससुराल से पैसे बहुत अच्छा आ जाएगा, आप विदेश जाके कमा सकते हैं, विदेश से पैसा अर्जित कर सकते हैं। पैतृक धन धन संपत्ति से भी आपको लाभ होगा, लेकिन पैतृक धन संपत्ति में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होते रहेगा, लेकिन पैतृक धन संपत्ति होगा। अगर इसकी सप्तम दृष्टि की बात किए, अगर नवम दृष्टि की बात करते हैं तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इस घर को देखता है, यहां पर भी ये अच्छा ही रिजल्ट लेकर देता है। सपोज कीजिए यहां पे शुक्र बैठ गया आपका, मंगल बैठ गया, तो आपको गवर्नमेंट नौकरी जो है दिलाने में अच्छा मदद कर सकता है। पिता का स्वास्थ्य थोड़ा सा खराब हो सकता है नीच स्थिति में हो तो, और पिता का बोझ जो है, जो जिम्मेदारी है, अगर आप घर में बड़े हैं या छोटे, घर की जिम्मेदारी थोड़ा जल्दी आपके के ऊपर आ जाएगा। हो सकता है ये आपको कम उम्र में शादी भी करवा दे। शुक्र स्थिति, शुक्र की स्थिति अगर लड़की की कुंडली है तो अच्छा है तब, और लड़की की कुंडली में अगर बृहस्पति की स्थिति अगर अच्छा है तो। तो हम इसमें ओवरऑल बात किए हैं कि गुरु किस घर में बैठा हो तो हमें क्या रिजल्ट लेकर आप हमें दे सकता है। नेक्स्ट वीडियो में हम जरूर आपको बताएंगे कि गुरु अगर तीसरे घर में है तो हमें क्या फायदा लेकर देता है। आप जरूर कमेंट में लिखें कि गुरु आपका किस घर में बैठा हुआ है और किसके साथ बैठा हुआ है और लग्न क्या है। ये तीन चीज जरूर आप जब भी आप कमेंट करें तो ये तीन चीज जरूर बताएं। दोस्तों अगर आपके पास में कोई भी सवाल है तो आप जरूर नीचे कमेंट में लिख लीजिए। और एक छोटा सा हम जानकारी दे देते हैं कि गुरु अगर आपका कमजोर है, अच्छी स्थिति में नहीं है और आपको रिजल्ट अच्छा नहीं दे रहा है तो केले का पेड़ जरूर लगाएं और केले के पेड़ में पीला फल जरूर अर्पित करें। ये बृहस्पति के वार के दिन आप कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ।
दोस्तों अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं,
यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं, यदि आप Vastu सीखना चाहते हैं।